Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए हमारे द्वारा चलाई जा रही UKPSC ओल्ड पेपर सीरीज़ का चौदहवां पार्ट लेके आई हूँ, जिसमें हम आज UKPSC द्वारा कंडक्ट कराए गए पेपर को सॉल्व करेंगे। देखिए, UKPSC के Previous Year Question Paper काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो कि आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस, पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड व अन्य UKPSC द्वारा कंडक्ट कराए जाने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो आप सभी लोग हमारे इस पेपर सेट में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। और अभी तक तेरह Previous Year Question Paper आपको ऑलरेडी सॉल्व करा दिए गए हैं। तो जिन लोगों ने इन पेपर्स का सॉल्यूशन नहीं देखा है, Study with Aim पर UKPSC old paper series नाम से प्लेलिस्ट बनाई गई है, तो वहाँ पे आप विजिट करके अब तक के सारे पेपर्स का सॉल्यूशन एक साथ देख सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस पेपर को हम सॉल्व कर लेते हैं। और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, जेम्स एंड्रू रैमसे भारत के किस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, जेम्स एंड्रू रैमसे ये भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी का वास्तविक नाम था। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए, लॉर्ड डलहौजी भारत में ब्रिटिश राज के गवर्नर जनरल थे और इनका कार्यकाल 1848 से लेकर 1856 तक रहा। और देखिए, आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि पंजाब का विलय, पंजाब का विलय किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ? तो पंजाब का जो विलय हुआ था ये कब हुआ था? 1849, अठारह सौ उनचास में पंजाब का विलय हुआ था और इस समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड डलहौजी। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, पंजाब का विलय अठारह सौ उनचास में गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में हुआ। और आपसे पूछा जाए कि अवध का विलय कब हुआ, तो अवध का विलय अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ। ये भी आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है। अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय हुआ और यही विलय अठारह सौ की क्रांति का कारण बना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए अगला क्वेश्चन यहीं से रिलेट करके पूछा गया है। देखिए अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान भारत के गवर्नर जनरल थे और अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ बासठ ईस्वी तक लॉर्ड कैनिंग का कार्यकाल रहा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना हुई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी इसकी स्थापना कब की गई? वर्ष 1928 में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन काकोरी कांड से संबंधित नहीं था? तो देखिए काकोरी कांड कब घटित हुआ था? ये घटित हुआ था 9 अगस्त 1925 को। काकोरी कांड हुआ था आपके 9 अगस्त 1925 को और इस कांड से संबंधित थे रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी और अशफाक उल्लाह, लेकिन सूर्य सेन इससे संबंधित नहीं थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन उत्तराखंड की प्रजाति नहीं है? तो देखिए यक्ष ये उत्तराखंड की प्रजाति है, नाग भी है, किन्नर भी है, लेकिन खासी नहीं है। तो ये आपको याद रखना है, खासी जो है ये एक क्या है, जनजाति है जो कि भारत के मेघालय और असम, भारत के मेघालय और असम राज्यों में निवास करती है। असम राज्यों में ये निवास करती है, मेघालय और असम राज्य के कुछ क्षेत्रों में। इसके अलावा बांग्लादेश के, इसके अलावा बांग्लादेश के कुछ क्षेत्रों में, बांग्लादेश के कुछ क्षेत्रों में ये जनजाति पाई जाती है, ये भी आपको याद रखना है। खासी जनजाति जो है ये बांग्लादेश के कुछ क्षेत्रों में भी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था। देखिए खुड़बुड़ा का युद्ध कब हुआ था? खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था वर्ष 1804 ईस्वी में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इसी युद्ध में पंवार नरेश प्रद्युम्न शाह, प्रद्युम्न शाह जो है ये वीर गति को प्राप्त हो गए थे। तो वीर गति को कब प्राप्त हुए प्रद्युम्न शाह पूछा जाए आपसे तो 1804 का ये वर्ष याद रखेंगे, क्योंकि खुड़बुड़ा का युद्ध तभी हुआ था और खुड़बुड़ा के मैदान में युद्ध में ये वीर गति को प्राप्त हुए थे प्रद्युम्न शाह। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्ष 1946 ईस्वी में पर्वतीय क्षेत्र के लिए अलग प्रशासनिक भाग की मांग किसने की? तो देखिए, पर्वतीय क्षेत्र के लिए अलग प्रशासनिक भाग बनाने की मांग की थी बद्रीदत्त पांडे ने। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, सिंगौली की संधि हुई थी। तो देखिए, सिंगौली की संधि कब हुई थी ये बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 1815 में। आप कमेंट करके बताइएगा कि सिंगौली की जो संधि हुई थी ये किस किस के बीच हुई थी। अगर आपको आंसर आ रहा है तो कमेंट कीजिए कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चमोली के रैणी गांव में किसके नेतृत्व में वन कटाई के विरोध में वन आंदोलन चलाया गया था? तो देखिए, चमोली के रैणी गांव में किसके नेतृत्व में? गौरा देवी के नेतृत्व में वन कटाई के विरोध में आंदोलन चलाया गया। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, परमार वंश का संस्थापक कौन था? तो देखिए, परमार वंश का यहाँ पे संस्थापक बताना है। तो कहाँ पर इसकी नींव पड़ी थी परमार राजवंश की? चांदपुर गढ़ में। चांदपुर गढ़ में परमार या पंवार वंश की नींव पड़ी थी। और चांदपुर गढ़ का प्रतापी शासक कौन था पूछा जाए तो याद रखेंगे भानु प्रताप। भानु प्रताप चांदपुर गढ़ का प्रतापी शासक था। और पंवार वंश का संस्थापक पूछा गया है यहाँ पे, तो पंवार या पंवार वंश का संस्थापक हो जाएगा कनक पाल। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए चांदपुर गढ़ के प्रतापी शासक थे भानु प्रताप, और भानु प्रताप ने अपनी पुत्री का विवाह करवा दिया था किसके साथ? कनकपाल के साथ। तो ये कनकपाल के द्वारा ही चांदपुर गढ़ में पंवार वंश या परमार वंश की नींव रखी गई थी। तो ये आपको याद रखना है। और पंवार वंश का प्राचीनतम अभिलेख किसका मिला है, किस शासक का मिला है, ये भी पूछा जा सकता है। तो पंवार वंश का प्राचीनतम अभिलेख 1455 ईस्वी का, 1455 ईस्वी का राजा जगतपाल का मिला है। तो ये आपको याद रखना है। प्राचीनतम अभिलेख देवप्रिया के रघुनाथ मंदिर से मिला। और आप बताइएगा जगतपाल किस नंबर के राजा थे, किस क्रम के राजा थे, कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन देखें, निम्न में से कौन सा प्राचीन वलित पर्वत नहीं है? तो इनमें से प्राचीन वलित पर्वत नहीं है। कौन सा पर्वत? एंडीज पर्वत। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और देखिए एंडीज पर्वत ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ से अक्सर आयोग द्वारा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, पर्वत पढ़ लीजिए, अरावली पर्वत और एंडीज पर्वत, ये दोनों ही आपके इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन एक मूल स्थल रूप है? तो इनमें से एक मूल स्थल रूप बताना है तो राइट आंसर हो जाएगा ज्वालामुखी शंकु। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है। तो देखिए सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है किससे होता है? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा लहरों से होता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वायुमंडल की सबसे निचली पर, परत कौन सी है? वायुमंडल की सबसे निचली परत है इनमें से कौन सी परत? क्षोभ मंडल। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि है लगभग। तो देखिए पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि लगभग कितनी है? यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है चालीस हजार किलोमीटर। पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि चालीस हजार किलोमीटर की है लगभग। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न महासागरीय धाराओं में से कौन सी प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? तो देखिए कौन सी धारा है जो कि प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? ये धारा हो जाएगी आपकी कौन सी धारा? कनारी धारा। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, साफ्टा यानी कि दक्षिण एशियाई वरीयता व्यापार समझौता का गठन किस वर्ष हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए साफ्टा का गठन हुआ था किस वर्ष? वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा एक समय की प्रा, प्राकृतिक इकाई नहीं है? तो देखिए इनमें से समय की प्राकृतिक इकाई नहीं है, क्या नहीं है? इसका करेक्ट आंसर है मानक समय। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, बादल परिणाम है। तो देखिए बादल किसका परिणाम है? संघनन के। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म गलत है? तो देखिए कौन सा युग्म गलत है ये बताना है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। डोडी ताल आपका उत्तरकाशी में है, बेनी ताल है चमोली में, बिल्कुल सही है, बासुकी ताल है रुद्रप्रयाग में, लेकिन देवरिया ताल आपके टिहरी में नहीं है। तो देवरिया ताल कहाँ पर स्थित है? जिन लोगों को आंसर आ रहा है कमेंट करके बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, खतलिंग ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो देखिए खतलिंग ग्लेशियर बताना है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा टिहरी गढ़वाल जिले में। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और खतलिंग ग्लेशियर से कौन सी नदी निकलती है ये बताना है, तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है अपना राइट आंसर बताइएगा। खतलिंग ग्लेशियर से कौन सी नदी का उद्गम होता है?
तो देखिए खतलिंग ग्लेशियर जो है, यहाँ से कौन सी नदी निकलती है? भिलंगना नदी का उद्गम स्रोत है खतलिंग ग्लेशियर, ये आपको याद रखना है। और देखिए ऊपर मैंने देवरिया ताल आपसे पूछा था किस जनपद में स्थित है, तो देखिए जिन लोगों ने आंसर कर लिया है बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं किया है मैं बता देती हूँ, देवरिया ताल है आपके कहाँ पर? रुद्रप्रयाग में, रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। कहाँ पर? रुद्रप्रयाग में ऊखी मठ के पास, ऊखी मठ के पास स्थित है देवरिया ताल। और देखिए देवरिया जो ताल है इसे पुराणों में क्या कहा गया है? इंद्र सरोवर, इंद्र सरोवर इसे पुराणों में कहा गया है। तो देखिए पुराणों में इसका नाम इंद्र सरोवर उल्लेखित किया गया है, ये ध्यान रखेंगे। और ऐसे ही खतलिंग ग्लेशियर से कौन सी नदी का उद्गम होता है? भिलंगना नदी। और खतलिंग ग्लेशियर आपके कहाँ पर स्थित है? इसका करेक्ट आंसर मैंने आपको बता दिया, कहाँ पर? टिहरी गढ़वाल जिले में स्थित है। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है। तो देखिए पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है किसकी? काली नदी की। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए काली नदी जो है ये राज्य के सबसे पूर्वी सिरे में बहती है। और काली नदी कहाँ से निकलती है? काली नदी जैक्सर श्रेणी के लिपुलेख के पास का, काला पानी नामक स्थान से निकलती है। तो ये आपको याद रखना है, काला पानी नामक स्थान से इस नदी का उद्गम होता है। काली नदी राज्य में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, जिसकी लंबाई की बात करें दो सौ बावन किलोमीटर इसकी लंबाई है। और पूर्वी धौली गंगा, ध्यान दीजिएगा, पूरी धौली गंगा काली की सहायक नदी है। और काली और पूर्वी धौला गंग, धौली गंगा नदी कहाँ पर मिलती हैं ये भी पूछा जा सकता है। इनके संगम स्थान को क्या कहा जा सकता है, क्या कहा जाता है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो खेला नामक स्थान पर, खेला नामक स्थान पर काली व पूर्वी धौली गंगा नदी का संगम होता है, ये आपको याद रखना है। और पिथौरागढ़ के जौलजीबी में किन दो नदियों का संगम होता है? काली और गोरी नदियों का संगम। और गोरी नदी कहाँ से निकलती है? मिलम ग्लेशियर से गोरी नदी का उद्गम होता है, ये भी आपको याद रखना है। तो रिलेट करके एक एक पॉइंट बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि आयोग आपसे कोई भी क्वेश्चन पुट अप करे तो आप वहाँ पे करेक्ट करके आए। ऐसी यहाँ पे पूर्वी गंगा, पूर्वी धौली गंगा की हमने बात करी, अगर ऐसे ही हम पश्चिमी धौली गंगा की बात करें, पश्चिमी धौली गंगा से रिलेट करके आपसे पूछा जाए, क्वेश्चन पूछा जाए तो कहाँ से पश्चिमी धौली गंगा नदी निकलती है? तो पश्चिमी धौली गंगा जो है ये कहाँ से? कुनलुन श्रेणी से निकलती है। धौलगिरी के कुनलुन नामक श्रेणी से यह नदी निकलती है।
और पश्चिमी धौलीगंगा की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? देखिए, इसकी सहायक नदियाँ है गिरथी व ऋषि गंगा। गिरथी व ऋषि गंगा इसकी सहायक नदियाँ हैं। और अलकनंदा नदी में बिरही गंगा या बिरथी नदी गरुड़ गंगा में आके मिलती है, ये भी आपको याद रखना है। तो याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आपको बताए जाते हैं, हो सके तो नोट डाउन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड राज्य किस राष्ट्रीय पार्क को वर्ष 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है? देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य का कौन सा ऐसा राष्ट्रीय पार्क है जिसको वर्ष 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, करेक्ट आंसर है आपका option C, Rajaji national park. Option C यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और आपसे पूछा जाए कि कॉर्बेट नेशनल पार्क को प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत कब सम्मिलित किया गया, तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है इसका राइट आंसर आप कमेंट करके बताई बताएँगे। देखिए, कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है ये नवंबर 1973 में, नवंबर 1973 में देश का पहला टाइगर रिजर्व बना। ये आपको ध्यान रखना है कि जो आपका कॉर्बेट नेशनल पार्क है ये नवंबर 1973 में देश का पहला टाइगर रिजर्व बना। और उत्तराखंड का जो राजाजी नेशनल पार्क है इसको 2016 में प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना के अंतर्गत सम्मिलित किया गया, ये भी आपको याद रखना है। और देखिए, वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में तीन वन्यजीव अभ्यारण्य कौन कौन से? चिल्ला, मोतीचूर एवं राजाजी राष्ट्रीय अभ्यारण्य से मिलकर राजाजी राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया। और ये किसके लिए? हाथियों के लिए। हाथियों के लिए काफ़ी फेमस राष्ट्रीय उद्यान है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नाम स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर सी राजगोपालाचारी के नाम पर पड़ा। और इसका हेडक्वार्टर पूछा जाए तो कहाँ पर स्थित है? देहरादून में। देहरादून में इसका हेडक्वार्टर स्थित स्थित है। और राजाजी राष्ट्रीय उद्यान 2016 में दूसरा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। पहला कौन सा था? पहला था आपका कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो दूसरा प्रोजेक्ट टाइगर इसको घोषित किया गया, दूसरा टाइगर रिजर्व, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कलियासौड़ भूस्खलन क्षेत्र उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? कलियासौड़ भूस्खलन क्षेत्र स्थित है कहाँ पर? श्रीनगर और रुद्रप्रयाग के बीच में। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में किस वन्य जीव विहार समूह की स्थिति पश्चिम से पूर्व की ओर सही है? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? केदारनाथ, नंदा देवी, बिनसर, अस्कोट। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। चलिए अगला देखेंगे, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। तो देखिए यहाँ पे सूची फर्स्ट में आपको दोआब दिए हुए हैं और सूची सेकंड में नदियाँ दी हुई हैं। तो इनको सबसे पहले सुमेलित कर लेना है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए बिष्ट दोआब ये कहाँ पर स्थित है? देखिए बिष्ट दोआब है आपके ब्यास और सतलज के मध्य। बारी दोआब जो है ये आपके रावी और ब्यास के मध्य है। रचना दोआब जो है ये आपका रावी और चिनाब के मध्य है। जाज दोआब है आपके कहाँ पर? चिनाब तथा झेलम के मध्य। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से भारत का कौन जैव विविधता का एक संवेदनशील स्थान माना जाता है? तो देखिए भारत का कौन सा स्थान है जो कि जैव विविधता का एक संवेदनशील स्थान है? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, पश्चिमी घाट। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है और यहाँ से ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन सा उत्तरी बंगाल सहित उत्तर पूर्व पूर्वी भारत का उपयुक्त वर्णन है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है, देखिए ऑप्शन डी, शुष्क सर्दी रहित आर्द्र उपोष्ण जलवायु यानी कि सी डब्ल्यू जी, इसको in short C W G कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा गया है, पहले पेपर में मैं बता दूं, इससे पहले एक आध पेपरों में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बताइए कोपेन के जलवायु वर्गीकरण से निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित है। तो आपको वहाँ पे ऑप्शन में C W G, A M A W A M U ऐसे करके दिए गए थे, तो वहाँ पे आपको सी डब्ल्यू जी करेक्ट करना था। तो ये देखिए सी डब्ल्यू जी का फुल फॉर्म होता है शुष्क सर्दी रहित आर्द्र उपोष्ण जलवायु, यानी कि ये जलवायु को इन शॉर्ट ये ये बोल दिया जाता है सी डब्ल्यू जी। तो ये किससे संबंधित है? कोपेन के जलवायु वर्गीकरण से संबंधित है, ये आपको याद रखना है और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, इसको बिल्कुल छाप लीजिए क्योंकि ये रिपीट हो रहा है। अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है आपका, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। तो देखिए यहाँ पे आपको सूची फर्स्ट में उद्गम क्षेत्र मिलेंगे, सूची सेकंड में नदियाँ मिलेंगी। तो किस उद्गम क्षेत्र से किस नदी का उद्गम होता है ये बताना है। तो यहाँ पे सबसे पहले सुमेलित कर लें। तो देखिए ब्रह्मगिरी पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? कावेरी नदी। इसके अलावा वेरी नागसोता झरना किस नदी का उद्गम स्रोत है? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा झेलम नदी। महाबलेश्वर जो है ये किस नदी का उद्गम स्रोत है? ये है कृष्णा नदी का, छोटा नागपुर का पठार, ये यही उद्गम स्रोत है सुवर्ण रेखा नदी का। तो देखिए यहाँ पे जैसे आपको दिए हुए हैं बिल्कुल सही दिए हैं, दिए हुए हैं ऑप्शन। तो ब्रह्मगिरी पहाड़ी कावेरी नदी, बेरी नाग सोता झरना झेलम, महाबलेश्वर कृष्णा, छोटा नागपुर का पठार स्वर्ण रेखा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यहाँ पे। तो जिस तरीके से आपको यहाँ पे मेंशन किए हुए मिल रहे हैं उद्गम क्षेत्र और नदियाँ, तो ये बिल्कुल करेक्ट हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखिए प्रायद्वीपीय भारत में बताना है सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो ये नदी है गोदावरी नदी। इसकी लंबाई बताइएगा कितनी है गोदावरी नदी की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार यानी प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है ये बताना है। तो देखिए भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार प्रतिशत वाला राज्य कौन सा हो जाएगा इनमें से? पंजाब राज्य, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी इनसेट। ये कौन सा है? इनसेट है। अगला देखेंगे दक्षिण गंगोत्री क्या है? दक्षिण गंगोत्री ये है आपका अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र। अगला देखेंगे तमिलनाडु का समुद्र तट कहलाता है। तमिलनाडु का समुद्र तट क्या कहलाता है? कोरोमंडल तट कहलाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला देखेंगे कौन सा राज्य समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? तो कौन सा राज्य समूह है जो कि भाखड़ा नांगल परियोजना से जल प्राप्त करता है? तो ये समूह है कौन सा? हरियाणा, पंजाब और राजस्थान। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री को नियुक्त किया जाता है? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनुच्छेद एक सौ चौसठ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत के संविधान के कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद एक सौ चौसठ के अनुसार भारत के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री को नियुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के लोकसभा में कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं? उत्तराखंड के लोकसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या होती है पाँच। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड की विधानसभा 2016 के अकॉर्डिंग बताना है मैं मनोनीत सदस्य कितने हैं। तो देखिए 2016 में उत्तराखंड की विधानसभा में मनोनीत सदस्यों की संख्या है एक। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी स्थित है। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी ये कहाँ पर स्थित है आपका? ये स्थित है देखिए मसूरी में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? कई बार बताया है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे कौन? श्री ए पी नवानी। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का गठन कब किया गया? कमेंट में जल्दी से कमेंट करके बताएँगे जिन लोगों को आंसर आ रहा है। आप सभी लोग भी जो क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं ना, आंसर कीजिए, आपको पता चलते रहेगा कि आपको आ रहा है या नहीं आ रहा है, आपकी स्टडी किस लेवल की चल रही है, आपको उससे पता चल जाएगा। तो आंसर भी कीजिएगा आप सभी लोग साथ ही साथ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन उत्तराखंड की महिला राज्यपाल कौन थी? तो देखिए निम्नलिखित में से उत्तराखंड की महिला राज्यपाल कौन थी ये बताना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मार्गरेट अल्वा जो थी ये उत्तराखंड की महिला राज्यपाल थी। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय संसद में, भारतीय संघवाद में विविधताओं में एकता को प्रोन्नत करने हेतु निम्नलिखित में से किन संस्थाओं की आवश्यकता माना गया है, संस्थानों की आवश्यकता को माना गया है? तो देखिए भारतीय संघवाद में विविधता में एकता को प्रोन्नत करने हेतु निम्नलिखित में से किन संस्थानों को आवश्यक माना गया है? तो ये कौन से संस्थान हैं जो कि आवश्यक हैं भारतीय संघवाद में विविधताओं में एकता को प्रोन्नत करने के लिए? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है अंतर्राज्यीय परिषद एवं राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग एवं क्षेत्रीय परिषद, एकल न्यायिक व्यवस्था एवं अखिल भारतीय सेवाएँ सभी हैं। तो उपयुक्त सभी, उपरोक्त सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार जम्मू व कश्मीर राज्य को एक विशेष दर्जा प्राप्त है? तो देखिए संविधान का कौन सा अनुच्छेद है ये? ये अनुच्छेद है अनुच्छेद 370, जिसके तहत जम्मू व कश्मीर राज्य को एक विशेष दर्जा प्राप्त है। अगला देखेंगे, संविधान के किन अनुच्छेदों के अनुसार ओबीसी यानी कि अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण के प्रावधान दिए गए हैं? तो देखिए कौन सा ये अनुच्छेद है, ये है आपका अनुच्छेद कौन सा, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर था अनुच्छेद 15 फोर्थ एंड 16 फोर्थ। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला देखेंगे, भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है? तो ये देखिए ये अनुच्छेद कौन सा है, ये अनुच्छेद है आपका अनुच्छेद 21, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पृथक अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया है? तो संविधान का कौन सा अनुच्छेद है ये? ये अनुच्छेद है ऑप्शन सी में अनुच्छेद 338 को, जिसके द्वारा अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि हो सकता है यही क्वेश्चन आपके रिपीट कर लिए जाएं। क्योंकि देखिए आपको अभी तक चौदह previous year question paper solve करा दिए गए हैं। तो इन पेपर्स में जितने भी पॉलिटी के क्वेश्चन हैं, अनुच्छेद वाले कौन कौन से आप देख लीजिए कौन कौन से ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं, तो उनको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए आप सभी लोग, हो सकता है यही रिपीट हो जाए। अगला देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रजातंत्रीकरण की मांग का संबंध मुख्यतया है। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रजातंत्रीकरण की मांग का संबंध किससे है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा सुरक्षा परिषद से, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारत में सार्क सम्मेलन सर्वप्रथम किस वर्ष आयोजित किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए भारत में सार्क सम्मेलन सबसे पहले किस वर्ष आयोजित किया गया था? ये वर्ष था आपका वर्ष उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, वर्ष उन्नीस सौ सतानवे ईस्वी में विश्व पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया था। तो कहाँ पर किया गया था वर्ष उन्नीस सौ सतानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा कहाँ पर? क्योटो में, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारत के परमाणु सिद्धांत में सम्मिलित है। तो भारत के परमाणु सिद्धांत में सम्मिलित है पहल न करना, एक तरफा प्रतिबंध, न्यूनतम विश्वसनीय निवारण सभी हैं। तो उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। तो देखिए फिफ्टी क्वेश्चन आपके सॉल्व हो चुके हैं। ये सेशन आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए, सेशन को शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। और हाँ, आप लोगों ने अभी तक YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि देखिए आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्जाम के रिगार्डिंग आपको बहुत सारी क्लासेस यहाँ पे दी जा रही है। साथ ही साथ ये क्लासेस आपके पटवारी के लिए, फॉरेस्ट गार्ड के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग इनको फॉलो जरूर कीजिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपके सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो इनको सॉल्व जरूर कर लीजिएगा आप सभी लोग। देखिए आपका आगामी 18 तारीख को उत्तराखंड पुलिस का एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसके लिए आप सभी को यहाँ पे प्रॉपर हिंदी की क्लास दी जा रही है। साथ ही साथ आपको previous year question paper solve कराए जाने, प्रैक्टिस सेट, क्योंकि देखिए प्रैक्टिस आप नहीं करेंगे तो आप हो सकता है कि आप थोड़ा सा एक आध दो क्वेश्चन गलत कर लें, क्योंकि देखिए क्वेश्चन गलत, अगर एक क्वेश्चन गलत होता है, अगर आपको प्रैक्टिस बनी रहेगी प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने की, तो आप वहाँ पे पेपर को एज it is वहाँ पे सॉल्व कर लेंगे बहुत अच्छे से। क्योंकि देखिए प्रैक्टिस से ही सब कुछ कहते हैं ना, अनुभव जो होता है वो बड़ी चीज़ होती है। तो आप सभी लोग प्रैक्टिस सेट ज़रूर सॉल्व करें। यहाँ पे Study with Aim के द्वारा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे प्रैक्टिस सेट दिए जा रहे हैं, तो आप सभी लोग इनको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। अभी तक आपको पंद्रह सोलह प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा दिए गए हैं, तो सॉल्व कर लीजिए इन प्रैक्टिस सेट्स को। और साथ ही साथ हिंदी की क्लास, हिंदी में आपको कोई दिक्कत ना आए उसके लिए आप सभी को हिंदी की क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है शाम पाँच बजे, तो उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास रहती है हिंदी की आप लोगों के लिए। साथ ही साथ आप सभी लोग सुबह फिफ्टी क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं ताकि आप एज अ क्विज उसको सॉल्व करें, कितनी आपकी तैयारी चल रही है आपको पता लग जाए। तो काफ़ी सारे क्लासेस यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ करंट अफेयर, अब एक दिन कुछ दिनों में आप सभी को एक मैराथन क्लास दूंगी मैं करंट अफेयर की, जिसमें आपको 2021 से 2022 तक के पूरे करंट अफेयर मिलेंगे, तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी वहाँ से। तो उसके लिए भी आप सभी लोग तैयार रहिएगा। तो इसके लिए Study with Aim को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें आप सभी लोग। चलिए अगला देखेंगे, सन 2001 ईस्वी में ब्रिक शब्द को किसने गढ़ा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा जिम ओ नील ने। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। और आप सभी लोग इन पेपर्स को सॉल्व जरूर कीजिएगा, देख लीजिए किस पैटर्न पर आपका क्वेश्चन पेपर बन रहा है, किस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं, साथ ही साथ कौन से क्वेश्चन रिपीट होते हैं वो भी मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ, क्योंकि काफ़ी पेपर सॉल्व करा चुकी हूँ मैं आप सभी को, तो पता रहता है कि कौन से क्वेश्चन ज़्यादातर किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आयोग के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि शासक के शासनकाल में भारत में उदारीकरण के प्रथम चरण को आरंभ किया गया। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा पीवी नरसिम्हा राव। पीवी नरसिम्हा राव आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, वर्ष 2016 में निम्न में से किसको राष्ट्रीय दल की मान्यता दी गई थी? तो देखिए 2016 में राष्ट्रीय दल की मान्यता किसको दी गई थी? यहाँ पे आपका राइट आंसर है कौन सा? देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका टीएमसी को, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों में भारत की दलीय व्यवस्था का एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था के रूप में वर्णन किया? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन ये विद्वान थे? ये विद्वान थे रजनी कोठारी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? तो देखिए भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान कौन करता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा भारत का निर्वाचन आयोग। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से किस समिति यानी आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की थी? तो कौन सी समिति या आयोग था जिन्होंने न्याय पंचायतों में गठन की सिफारिश की थी? यहाँ पे आपका राइट आंसर है अशोक मेहता समिति। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है, तो आप सभी लोग एंड तक बने रहें। अगला देखेंगे, पंचायत राज व्यवस्था निम्न में से किसमें उल्लेखित है? देखिए पंचायती राज व्यवस्था से ये क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन भी पंचायती राज से छपा हुआ है। तो अगर आप सभी को पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड एक क्वेश्चन, एक पे अलग से क्लास चाहिए जो कि आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आप सभी लोग उसके लिए कमेंट कीजिए। कमेंट सेक्शन में आपको उसकी अलग से एक क्लास प्रोवाइड करा दूंगी पंचायती राज से जितने भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। हर पेपर में देख सकते हैं आप तीन से चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं पंचायती राज से।
तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका पंचायती राज, इसको पढ़ लीजिएगा। और आपको अगर ये क्लास चाहिए पंचायती राज के स्पेशली तो आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पंचायती राज व्यवस्था निम्न में से किसमें उल्लेखित है? पंचायती राज व्यवस्था को उल्लेखित किया गया है किसमें? राज्य सूची में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो देखिए स्थानीय स्वशासन से कौन सा कार्य संबंधित नहीं है, यहाँ पे आपका राइट आंसर है लोक व्यवस्था का अनुरक्षण। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा अनुच्छेद पंचायतों में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के सीटों का आरक्षण प्रदान करता है? तो ये कौन सा अनुच्छेद है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डी। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, सेवा के अधिकार की अवधारणा प्रारंभ हुई। सेवा के अधिकार की जो अवधारणा है ये कब प्रारंभ की गई, कहाँ पर प्रारंभ की गई? ग्रेट ब्रिटेन में। अगला देखेंगे, उत्तराखंड राज्य में वर्ष 2016-17 के बजट में निम्नलिखित मदों में से किसको अधिक धनराशि आवंटित की गई थी? तो देखिए 2016-17 के बजट में किन मदों को सबसे अधिक धनराशि आवंटित की गई थी? ये मत था आपका स्कूली शिक्षा। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। करंट से रिलेट करके भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो करंट से रिलेट करके पढ़ लीजिएगा इस क्वेश्चन को अच्छे से आप सभी लोग। अगला देखें, उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। तो उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है इनमें से? ये जल विद्युत परियोजना है कौन सी? टिहरी परियोजना। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और टिहरी परियोजना किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? भागीरथी और भिलंगना नदियों के संगम पर, ये आपको याद रखना है। और रूस के साथ समझौता करके इस परियोजना का निर्माण किया गया था। अगला देखेंगे, उत्तराखंड का हरेला पर्व संबंधित है। तो देखिए पौधारोपण से संबंधित है हरेला पर्व। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड में निम्नलिखित निम्नलिखित में उत्तराखंड का कौन सा एयरपोर्ट सर्वाधिक संचालन में है? तो देखिए कौन सा ये एयरपोर्ट है? ये एयरपोर्ट है जॉली ग्रांट एयरपोर्ट, जो कि कहाँ पर? देहरादून में स्थित है, देहरादून में, और ये सर्वाधिक संचालित एयरपोर्ट है। अगला देखेंगे, वर्ष 2015 में उत्तराखंड के निम्नलिखित तीर्थ स्थानों में से किस पर एक सर्वाधिक संख्या के पर्यटक दर्श, दर्शनार्थ आए? तो देखिए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी बद्रीनाथ। अगला देखेंगे, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? तो कौन सा ये जिला है जिसकी जनसंख्या सबसे कम है 2011 की जनगणना के अनुसार? यहाँ पे आपका राइट आंसर है इस क्वेश्चन का, देखिए रुद्रप्रयाग।
ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा एक देश भारत के विदेशी व्यापार में सबसे बड़ा साझेदार है? तो देखिए, भारत में विदेशी व्यापार का सबसे बड़ा साझेदार देश कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा चाइना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना भारत में किस वर्ष प्रारंभ हुई? राष्ट्रीय कृषि योजना को भारत में प्रारंभ किया गया वर्ष उन्नीस सौ अठानवे निन्यानवे में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में न्यूनतम लिंग अनुपात है? तो देखिए, कौन सा ये राज्य है जिसमें 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे न्यूनतम यानी सबसे कम लिंग अनुपात है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है हरियाणा। अगला देखेंगे, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की समस्याओं में से एक है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की समस्याओं में से एक क्या है? ये है आपका देखिए गैर मौद्रीकृत उपभोग। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारत में कृषि के लिए पुनर्वित्त प्रदान करने वाला सर्वोच्च बैंक है। तो कृषि के लिए पुनर्वित्त करने वाला भारत में सर्वोच्च बैंक है नाबार्ड। और नाबार्ड की स्थापना कब हुई, कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है, कमेंट करके बताइए जल्दी से जिन लोगों को आंसर आ रहा है। अगला देखेंगे, चौदहवें वित्त आयोग के अनुसार शुद्ध केंद्रीय कर आय में राज्यों को आवंटित होने वाले मात्रा का प्रतिशत है। तो ये प्रतिशत मात्रा कितनी है? यहाँ पे आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी 42%। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई इक्विटी प्रवाह को आकर्षित करता है? तो ये कौन सा क्षेत्र है? ये क्षेत्र है आपका देखिए सेवक क्षेत्र, सेवा क्षेत्र। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर कौन है? तो देखिए वर्तमान में जो आरबीआई के गवर्नर हैं वो कौन है? शक्तिकांत दास। ये आपको याद रखना है, शक्तिकांत दास आपका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए ये जो पेपर है आपका ये कब का है? 2016 का है। तो उस समय कौन थे गवर्नर गवर्नर? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उर्जित पटेल। 2016 में थे उर्जित पटेल। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला है आपका मानव विकास सूचकांक निम्नलिखित में से किसका संयुक्त सूचकांक है? तो देखिए मानव विकास सूचकांक जो है ये जीवन प्रत्याशा, शैक्षणिक उपलब्धि एवं प्रति व्यक्ति आय का संयुक्त सूचकांक है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और मानव विकास सूचकांक 2022 में भारत की रैंकिंग आपसे पूछी जा सकती है। आपको कुछ दिनों पहले एक क्लास प्रोवाइड की गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ही सॉल्व कराया गया था, उसमें बताया था मैंने मानव विकास सूचकांक का 2022 में कितनी रैंक है भारत की। तो ये आपको पढ़ लेना है। अगर आंसर आपको आ रहा है कमेंट में जल्दी से कमेंट कीजिएगा आप सभी लोग इसका। मानव विकास सूचकांक में 2022 में भारत की रैंक क्या थी, कमेंट कीजिएगा। और ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जा रहा है आयोग के द्वारा करंट से रिलेट करके, 2020 का पूछा गया है पहले। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सीमांत जोत का आकार है। तो देखिए भारत में सीमांत जोत का आकार बताना है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक हेक्टेयर से कम, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ब्रिक संघ किस वर्ष वृक्ष में परिवर्तित हुआ? तो देखिए ब्रिक जो संघ है ये किस वर्ष वृक्ष में परिवर्तित हुआ, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर है 2010 में, वर्ष 2010 आपका बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, वाणिज्यिक सेवाओं के निर्यात में भारत का विश्व में वर्ष 2014 में कौन सा स्थान था? तो देखिए वाणिज्यिक सेवाओं के निर्यात में भारत का विश्व में 2014 में कौन सा स्थान था? तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आठवां स्थान। करंट में कितना है करें कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको करंट अफेयर वाली क्लास देखनी है वो आप देख सकते हैं, आपको करंट अफेयर की भी specially class study with aim के द्वारा प्रोवाइड कराई जा रही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, OPEC organisation of the petroleum exporting countries का निम्नलिखित में से किस किस पर विशेष बल है? तो देखिए ओपेक का किस पर विशेष बल है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पेट्रोलियम उत्पाद, पेट्रोलियम का उत्पाद, पेट्रोलियम की कीमतों पर नियंत्रण दोनों में है, तो ए और बी दोनों, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओपेक का फुल फॉर्म होता है organisation of the petroleum exporting countries. OPEC की स्थापना किस वर्ष की गई, कमेंट कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वैश्वीकरण में सम्मिलित नहीं है। तो देखिए इनमें से वैश्वीकरण में सम्मिलित नहीं है सार्वजनिक क्षेत्र की इक्विटी का विनिवेश। अगला देखेंगे, विश्व बैंक के कितने सदस्य हैं? तो देखिए विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के यहाँ पे सदस्य बताने हैं, तो 189 इसके सदस्य देश हैं। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन एक वैश्विक स्पर्धात्मक सूचकांक रिपोर्ट प्रकाशित करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वैश्विक स्पर्धात्मक सूचकांक रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? ये प्रकाशित किया जाता है विश्व आर्थिक फोरम के द्वारा। अगला देखेंगे, सार्क सदस्य देशों को प्रशिक्षण देने हेतु भारतीय अनाज भंडार प्रबंधन एवं अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हापुड़ में। अगला देखेंगे, prevention of money laundering act Bharat में कब से प्रभावी हुआ? तो देखिए prevention of money laundering act जो है ये भारत में प्रभावी कब से हुआ?
2005 से। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे ट्रिम्स का पूरा नाम क्या है। देखिए ट्रिम्स का फुल फॉर्म पूछा गया है यहाँ पे, तो ट्रिम्स का फुल फॉर्म होता है trade related investment measures. Option B यहाँ पे आपका राइट आंसर है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे जीन है, तो जीन क्या है ये बताना है। तो देखिए यहाँ पे आपका जीन क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है डीएनए का एक भाग। डीन जीन जो है ये डीएनए का एक भाग है। अगला देखेंगे थैलेसीमिया एक आनुवांशिक रोग है जिससे प्रभावित होता है। तो देखिए इससे प्रभावित आ, क्या होता है, ब्लड होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे निम्नलिखित में से किसने नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग किया और कब। तो देखिए नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग किसने किया था और कब किया था ये बताना है। तो करेक्ट आंसर है आपका नोरियो टानी नोरियो टानीगुची ने किया है। कब किया है, 1974 में। अगला देखेंगे उत्तराखंड पशुधन विकास बोर्ड का प्रशिक्षण केंद्र स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है उत्तराखंड पशुधन बोर्ड विकास का प्रशिक्षण केंद्र ये कहाँ पर स्थापित किया गया है, देहरादून में। अगला देखेंगे निम्न समुच्चय में से कौन सी गैसें ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए अधिक महत्वपूर्ण हैं। तो देखिए ग्रीन हाउस से हर पेपर में क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, इसको पढ़ लीजिएगा। ग्रीन हाउस गैसें कौन सी है और ग्रीन हाउस के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण हैं बताना है इसमें से। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा carbon dioxide, methane, nitrous oxide और जलवाष्प, ये रिस्पॉन्सिबल है ग्रीन हाउस गैस के लिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे निकल कैडमियम बैटरी का प्रयोग होता है। तो देखिए साइंस है नहीं आपके उसमें तो स्किप कर सकते हैं आप सभी लोग और फिर आगे कंटिन्यू कीजिएगा। कै निकल कैडमियम बैटरी का प्रयोग होता है। यहाँ पे आपको सिर्फ करेक्ट आंसर मैं बता देती हूँ, करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी में। अगला देखेंगे कौन सा कथन नाभिकीय विखंडन से संबंधित नहीं है। तो नाभिकीय विखंडन से आपका संबंधित नहीं है, इनमें से तारों में ऊर्जा उत्पन्न करना। अगला देखेंगे सेल्यूलोज एवं स्टार्च दोनों होते हैं, सेल्यूलोज एवं स्टार्च दोनों होते हैं प्लस माइनस ग्लूकोज में। अगला देखेंगे निम्न में से कौन सी यांत्रिक रंग तरंग है, इनमें से यांत्रिक तरंग हो जाएगी आपकी ऑप्शन डी ध्वनि तरंग। अगला देखेंगे ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता क्या होती है। देखिए ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता घटती है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे एक नैनोमीटर बराबर है, तो एक नैनोमीटर ये किसके बराबर होता है, ये होता है टेन की पावर माइनस नाइन मीटर के। अगला देखेंगे एक भूस्थिर उपग्रह का परिभ्रमण काल होता है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी चौबीस घंटे। अगला देखेंगे टेफ्लॉन सामान का सामान्य नाम क्या है, टेफ्लॉन का सामान्य नाम बताना है, तो सामान्य नाम होता है टेफ्लॉन का क्या, पॉली टेट्राफ्लोर फ्लूओरो एथिलीन, पॉलीटेट्राफ्लोरो एथिलीन होता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा तांबे के मिश्र धातुओं का है, कौन सा जोड़ा है जो कि तांबे तांबे के मिश्र धातुओं का है, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा पीतल और कांसा। अगला देखेंगे एक अर्धचालक में विद्युत चालन होता है, एक अर्धचालक में विद्युत चालन इलेक्ट्रॉन्स एवं होल्स दोनों के द्वारा होता है। चलिए अगला देखेंगे, अगला यहाँ पे कुछ क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, इनको कवर करते चलते हैं। रेड डाटा बुक का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? रेड डाटा बुक का जो प्रकाशन है ये किया जाता है आपके किसके द्वारा? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा आई आई यू सी एन, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड में बांज बुरांस के पौधे हैं। तो देखिए उत्तराखंड राज्य में बांज बुरांस के पौधे कैसे पौधे हैं ये? समशीतोष्ण वनों की एक विशेषता है ये। अगला देखेंगे, राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवांशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है। राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवांशिक विविधता का रखरखाव किसके द्वारा किया जाता है? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा इन सीटू संरक्षण द्वारा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला देखेंगे, भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान। तो भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, अगला है आपका समांतर फसल का एक उदाहरण है। तो यहाँ पे समांतर फसल का एक उदाहरण आपका क्या हो जाएगा? गेहूँ और सरसों। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो इनमें से ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा हो जाएगा आपका? देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर है यूनिक्स, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी सी पी यू, कौन सी पी यू तथा मुख्य स्मृति के बीच अत्यधिक तेज छोटी आकार की स्मृति होती है? कंप्यूटर के क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जा रहे हैं, तो आप पढ़ लीजिएगा इनको। यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा कैश स्मृति, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, टेलीविजन ट्रांसमिशन निम्न में से किसका उदाहरण है? टेलीविजन ट्रांसमिशन ये सिम्प्लेक्स कम्युनिकेशन का उदाहरण है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, प्रोटोकॉल का वह समूह जो सभी ट्रांसमिशन एक्सचेंज को इंटरनेट में एक ओर से दूसरी ओर भेजने को परिभाषित करता है कहलाता है। तो ये क्या कहलाता है? देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये कहलाता है सी एस एम ए यानी सी डी, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सॉरी ये आपका करेक्ट आंसर नहीं होगा, ये ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है, टी सी पी I P कहलाता है ये, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सी सर्विस लेयर क्लाउड कंप्यूटिंग से अलग से उपलब्ध नहीं होती? यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है hardware as a service, option A इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए अगला है आपका अगला क्वेश्चन है, टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय कब हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अक्सर रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन। टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय कब किया गया? एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को किया गया, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, महाभारत में कुणिंद नरेश किस नाम से जाने जाते थे? महाभारत में कुणिंद नरेश जो है ये जाने जाते थे किस नाम से? द्विज श्रेष्ठ के नाम से, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम क्या है? उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम हो जाएगा बाड़ाहाट। अगला देखेंगे, किंगरी बिंगरी नीति माणा क्या है? ये सभी दर्रे हैं, उत्तराखंड राज्य के ये दर्रे हैं। अगला देखेंगे, चिराग सेन निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है?
चिराग सेन संबंधित हैं बैडमिंटन मिंटन से। अगला देखेंगे मौण मेला कहाँ आयोजित होता है? मौण मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? पाली पछाऊ जौनसार रवाई में। तो कई जगह मौण मेला लगता है, ये ध्यान रखेंगे। अगला देखेंगे टिहरी प्रजा मंडल की स्थापना किसने की थी? टिहरी प्रजा मंडल की स्थापना की थी किसने की थी? यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है श्रीदेव सुमन ने। कब इसकी स्थापना की गई? टिहरी राज्य प्रजा मंडल की कब और कहाँ पर स्थापना हुई? कमेंट करके बताइएगा आप सभी लोग। अगला देखेंगे भारत के किस राज्य में न्यूट्रिनो वेधशाला स्थापित की जा रही है? तो देखिए न्यूट्री न्यूट्रिनो वेधशाला कहाँ पर स्थापित की जा रही है? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु राज्य में। अगला देखेंगे रियो रियो पैरालंपिक्स में दीपा मलिक ने किस प्रतियोगिता में रजत पदक जीता? तो देखिए रियो पैरा ओलंपिक्स में दीपा मलिक ने किस प्रतियोगिता में, ये प्रतियोगिता थी देखिए गोला फेंक, जिसमें इन्होंने रजत पदक जीता था। अगला देखेंगे नासा का अंतरिक्ष यान कैसिनी किस ग्रह के मिशन पर है? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा शनि उपग्रह, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। तो ओके गाइज, आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण ये आपका Previous Year Question paper है और बहुत सारे चांसेस हैं कि ये क्वेश्चन आपके कुछ रिपीट हो जाए इनमें से, और हो सकता है किस किस टॉपिक से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ये आपको यहाँ से पता चल जाए। तो आप सभी लोग इसको ज़रूर देखें, इस सेशन को, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।